नमस्कार मैं राजेंद्र कुमार त्रवेदी आज पुना आपके समक्ष एक नए विशय नए मुद्दे को लेकर उपस्तित्वाओं और उम्मीद करता हूं कि वीडियो के अंततक आप मेरे साथ बने रहेंगे विशय है पुलिस आयुक्त ब्रहन भूंबाई की अगली नियुक्ति क्यों लेकर क्योंकि 30 जून 2022 को आगे का एक्स्टेंशन मिलने की संभावना ना के बरबार होने की वज़े से पुलिस आयुक्त विद्यमान पुलिस आयुक्त स्री संजय पांडे जी 30 जून 2022 को रिटार होने वाले उनके बाद नयाप सीपी कौन होगा इस बारे में मार्केड में कई तरह की चर्चाएं सुरू है उसमें इंट्रेस्टिंग जो चर्चा है जो चर्चा है दागी पुलि तो उनका कहना है कि जब सीव सेना के कुछ बागी विदायकों को या उनके दम पर भारती जन्ता पार्टी अपनी संभवित दो-चार दिनों में अगली सरकार बनाने की प्रस्थापित करने की कोशिस कर रहा है या कर सकते हैं तो हम दागी अधिकारियों का विचार क्यों न प्रमविर सिंग्जी है जिन पर कि कई संगीन अपराद दर्जा हैं सस्पेंडेड हैं कोट से उनको कुछ इम्मुनिटी मिली विए और सीबियाई उनके प्रकरण की जाच कर रही है उनका कैना है कि वे क्योंकि वह भी 30 जून को रिटायर होने वाले पर उनको विश्वास ह है द्रण विश्वास है कि उनके रिटायर्मेंट की पूर संध्या को वे निलम्मन तोड़कर पुना पुलिस विभाग में आएंगे और अपने सर्विस का एक्स्टेंशन सरकार से प्राप्त कर पुलिस आयुप्तपत पर विराजमान होंगे यह उनका विचार है उनका कहन संगीन अपराद दर्ज हैं परंतु अभी तक उसका निना होना बाकी है वहीं दुती कर्वांक में माते रश्मी शुकला जी जिन पर पुने और मुंबई में दो अलग-अलग टिकाने पर उनके उपर टेलीफोन रिकॉर्डिंग पॉलिटिकल लीडर्स लोगों के और अन् तुन उनका कहना है अब रात भले दर्ज हो न उनने अरैस्ट किया गया है नहीं कोई अभी तक उसमय नहीं हुआ भले चारुखर चली पर उन तुन नहीं तक नहीं हुआ है इसलिए वह भी प्लिस आयत मफद्स पथ है और पुलिस आइत पत्स के रिश्मी है और उनका कहना है कि जो मार्केट में बताया जा रहा है कि उनका ऐसा मानना है कि जिस मुद्दे को लेकर उनने लेकर रेकॉर्डिंग की है उन मुद्दे को लेकर आने वाली सरकार में सरकार को उनकी काफी मदद लिल सकते हैं वहीं Joint CP Law and Order, Present Joint CP Law and Order नागरे पाटिल जी का प्रमोशन हुआ हुआ है, जिससे चलते वहां उनकी बतली होने वाली है, जिसको द्ध्यान में रखते हुए Joint CP दरजे के स्री रविंद्र अनंत सिस्वे, जो आजकल Human Act Commission में है, उनकी भी हुच्साहा बढ़ा हुआ है, उनका कहना ह यदि इंटर्सेप्शन के गुना दाखल होने के बावजूद रश्मी शुकला जी को पुलिस आयुपत राप्त होता है, तो यह मानना है कि उनसे अच्छा कौन illegal CDR निकाल सकता है या इंटर्सेप्शन कर सकता है, तो इसके चलते हैं, अगर उन्हें वहां law and order का पद दिया सकता है, तो रश्मी शुकला जी के कारे में काफी मदद हो सकती है, जैकि वे illegal तरह से CDR निकालना या टेलिग्राफिक आयक्ट के काईदाओं का वालेशन करने में वे काफी महारत हासिल है, इसलिए उनको जोइंट सेपी law and order के लिए उनका चैन करना, भावी पुलिस आयु आगे और एक नाम चर्चा में है, इसरी सुबत कुमार जैसवाल जी का कहना है कि उनको यह सत्य है कि मुका पोर्ट में विशेश मुका न्याल है, उनके बारे में इस्टिक्चर पास किये हैं कि उनके तिलगी प्रकरण में तिलगी को मदद किये मुका क्या रूपी को, परं गचैन होना उचित होगा, अभी हो गई दागी और परंतु जो कुछ वाट्सएप इनवर्सिटी से जो जानकारी मिल लएगे, एक दागी पुलिस अधिकारी हैं जिने चोटा चेतन करके कहा जाता है, लोग उनका नाम लेने में थोड़ा डर सा महसूस करते हैं, वाट्सए विदायकों को लेकर नए सरकार स्थापित होने आली हैं, तब से वे काफी उत्साहित हैं, और उन्हें पालव टेलर जो अमरे पुलिस उनिफॉर्म सिलते हैं, उनकी दुकान में देखा गया, वहाँ पर वे उनिफॉर्म के नए उनिफॉर्म सिलाते वे पाय गया, और कहते सुना गया है कि उनका कहना है कि जल्दी से जल्दी मेरे ड्रस दयार करो, अगला मुंबई का सीपी महीं है, उनका यह भी मानना है कि भले उच डीजी ने उनके विरुद्ध अगेंस में लिखा है, लिखा होगा, परंतों कहते हैं अगर जो बागी विदायक सत्तार जी के मन में हिंदुत्तों की भावनाय जागरत हो सकती हैं, तो जोटा चेतन जी हिनमन में मुंबई की सुरक्षा, मुंबई वासियों की सुरक्षा, मुंबई पुलिस की सुरक्षा और देश की सिवा का जज़बा और भावनाय क्यों नहीं जागरत हो सकती हैं, इसलिए उनका नाम चैन प्रक्रिया में ज़रूर होना चाहिए उनका ही चैन होना चाहिए क्योंकि इसके पहले चाहिए राष्टवादी के आरार पार्टी लोग उनके नजदिक थे बीजेपी के लेवेंफ़न वीजे उनके भी नजदिक थे तो उनका चैन आने वाले संभव जो सरकार है उसके काफी मद्यदगार सिद्ध होगा ऐसा उनका मानना है अभियत हुआ चर्चा का विश्य की ऐसा ऐसा मार्केट में जो चर्चा है यह उनकी चर्चा है वहीं पर जो विद्यमान पुलिस आयुद स्री संजे पांडे जी है उनको लोगों से कहते हुए सुना गया है कि उन्हों पुलिस विभाद में जब तब हुए ड्यूटी किया है उस दर्मियान उन्हें प्रामणक्ता इमांदारी और पुलिस सर्विस के प्रति एकनिस्ट होकर कारी किया है परन्त उन्हें भैस अता रहा है कि इस तरह से कार्य करने के एवज में आफ्टर लिटायर्मेंट करने वाली और वाजिब भी है क्योंकि इमांदार आग्मी है तो यह सब चीजे संभवित हैं खैर स्री संजय पांडे जी के रिटार्मेंट लाइफ के लिए मैं सुभ कामनाय देता हूं और प्रतिक्षा करता हूं कि अगला नव नियुक्त पुलिस आयुक्त कौन होगा और उस समय फिर मैं इस विशे को लेकर आपके समख्षु पस्थित हुआ तब तक मैं यहीं पर मैं अपने सब्दों को कुनु गरान देकर विशे को यहीं समाप्त करता हूं जै हिंद जै महराष्टा